सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Gyan Kund को और बेल आइकन को दबाइए। Ex serviceman serving central government employees networker और गवर्नमेंट एग्जाम अन्य क्षेत्रों से जुड़ी जानकारी के लिए और ऑप्शन में जाकर के ऑल को क्लिक करें ताकि आपको सबसे जल्दी और लेटेस्ट वीडियो मिल सके। हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Gyan Kund में। मैं आपका दोस्त और होस्ट मुकेश कुमार। गाइस, आज आप लोगों के लिए एक विशेष सूचना लेकर के आया हूं। वह सूचना निकल के आ रही है आर्मी हेडक्वार्टर से, जिससे कि हमारे सैनिकों और भूतपूर्व सैनिकों और कैडेट्स को बहुत ही बड़ा नुकसान होने जा रहा है गाइस। तो भारत सरकार ने वो कौन से तीन ग्रांट है जो हमारे भूतपूर्व सैनिकों, सैनिकों और कैडेट्स को मिलते थे वो बंद किए हैं। इस वीडियो में हम उनकी विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे गाइस। जानकारी साझा करने से पहले उम्मीद करता हूं कि आप चैनल को लाइक कर देंगे, सब्सक्राइब कर देंगे और अपने दोस्तों को भी डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे गाइज। आइए देखते हैं क्या है वो जानकारी। गाइज, जो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर लेटर देख रहे हैं, ये लेटर है जो 10 फरवरी 2022 का। जी हाँ, ये government of India ministry of defence केंद्रीय सैनिक बोर्ड न्यू दिल्ली की तरफ से निकल करके आया है। इन्होंने सभी director department of sainik welfare secretaries राज्य सैनिक बोर्ड्स को सबको अवगत करा दिया गया है। इसमें यह बताया गया है कि डिसकंटिन्यूएशन ऑफ वेलफेयर स्कीम, जी हाँ, जो कल्याण से संबंधित कुछ स्कीम्स थी जो कि funeral scheme, house repairing scheme and officer cadet training NDA के जो ग्रांट्स मिलते थे वो स्कीम्स को यहाँ पर डिसकंटिन्यू कर दिया गया, यानी कि बंद कर दिया गया गाइज। यह स्कीम 1 अप्रैल 2022 से बंद होने जा रही है गाइज। ग्रांट आप मेरी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, इनके बारे में मैं आपको आज विस्तार पूर्वक जानकारी देने जा रहा हूं गाइज। फ्यूनरल ग्रांट जो हमारे भूतपूर्व सैनिकों को मिलता था, हाउस रिपेयर ग्रांट ये भी हमारे भूतपूर्व सैनिकों के लिए और सैनिकों के लिए भी था। ऑफिसर कैडेट ट्रेनिंग ग्रांट जो एनडीए के कैडेट्स को मिलता था वो भी अब यहाँ पर बंद होने जा रहा है गाइज। और यह जो बंद किया गया है, ये एमओडी ने एक नोट जो 13 नवंबर 2021 को भारत सरकार को दिया गया था, उस पर विचार करने के बाद में भारत सरकार ने इसको बंद किया है गाइज। तो आइए देखते हैं क्या है वह नोट। गाइज, जो स्क्रीन के ऊपर आप ये देख रहे हैं, ये वही नोट है जिसमें बताया गया है कि इन तीनों स्कीमों को बंद करने की सिफारिश की गई थी गाइज। और अब एक लॉस का हम एनालिसिस कर लेते हैं, इससे हमारे भूतपूर्व सैनिकों और सैनिकों और कैडेट्स को कितना नुकसान होने जा रहा है गाइज। अप्रोक्सीमेट हम इसको लेकर के चलेंगे। जो फ्यूनरल ग्रांट था यह हमारे भूतपूर्व सैनिकों को तकरीबन पाँच हज़ार रुपये के आसपास मिलता था और कुछ रिकॉर्ड्स इससे भी ज़्यादा देते थे, यहाँ तक कि पच्चीस हज़ार रुपये तक की इसकी लिमिट भी थी गाइज। और यह आपके हवलदार रैंक और उसके समकक्ष रैंकों को ही यह दिया जाता था। हाउस रिपेयर ग्रांट गाइज जो यह एक असिस्टेंस के रूप में बीस हज़ार रुपये के हमारे डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन जो हवलदार रैंक तक के थे उनको दिया जाता था गाइज। यह भी अब यहाँ पर तत्काल प्रभाव से यानी कि 1 अप्रैल 2022 से बंद हो गया है गाइज। इसका लेटर भी अप्रूव्ड हो चुका है गाइज। हाउस रिपेयर ग्रांट क्यों बंद किया गया, इसके पीछे भारत सरकार की क्या मंशा हो सकती है गाइज। जैसा कि मैंने आपको एक यहाँ पर टेबल दिखाई अपनी स्क्रीन के ऊपर, इसका जो मैंने डेटा है, सोर्स लिखा हुआ मैंने, इसका पूरा डेटा जो मैंने इस वेबसाइट से लिया है, यहाँ पर 2017 से लेकर के 2020 तक कोई भी यहाँ पर बेनिफिशरी नहीं है, किसी ने भी इसको क्लेम नहीं किया। हो सकता है इस वजह से हाउस रिपेयर ग्रांट को बंद किया गया होगा इस, क्योंकि इसको हम लोगों ने ही खुद अप्लाई नहीं किया है, क्योंकि आज की तारीख में हर कोई पेंशन जाने के बाद इतना सक्षम है कि वह अपना घर आराम से निर्माण कर सकता है, अपने घर को रिपेयर कर सकता है। तो हो सकता है कि उसमें अमाउंट कम हो, इस वजह से किसी ने यह क्लेम ना किया हो। जैसे कि आपने आंकड़ा देखा है स्क्रीन के ऊपर, इससे यह साबित होता है कि आज की तारीख में कोई भी जवान नहीं लेना चाहता होगा, इसलिए भारत सरकार ने इसको बंद किया होगा गाइज। ये मेरा अपना पर्सनल व्यू है, इसके पीछे क्या लॉजिक हो सकता है वो मुझे नहीं पता है गाइज। जो मेरा पर्सनल व्यू था वो मैंने आपको शेयर किया है गाइज। अब हम बात करते हैं ऑफिसर कैडेट ट्रेनिंग ग्रांट की गाइज। ये अलग अलग रूप में दिया जाता है गाइज, तो ये आप स्क्रीन के ऊपर वीडियो को पोस्ट करके पढ़ सकते हैं कि कौन से स्कीम के तहत कौन सा ग्रांट कितने रुपए हमारे कैडेट्स को दिया जाता था जब वो अंडर ट्रेनिंग पीरियड होते थे गाइज। यह भी अब बंद हो गया गाइज। आप इसको यहाँ पर आराम से स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं गाइज। धीरे धीरे वीडियो को आप पॉज करके पढ़ सकते हैं गाइज। गाइज ये जो डेटा है मैंने जिस वेबसाइट से लिया लिया है उसका मैंने यहाँ पर लिंक दे दिया, और मैं यहाँ पर एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि मेरा चैनल इस ग्रांट वाली जानकारी के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है, क्योंकि इसका पूरा डेटा मैंने इस पर्टिकुलर वेबसाइट से लिया है मैंने गाइज। तो इसमें कोई भी घटोतरी या बढ़ोतरी होती है तो उसके लिए मेरा चैनल कोई जिम्मेवार नहीं है, क्योंकि कुछ ना कुछ ऑर्डर समय समय पर आते रहते हैं गाइज। तो गाइज उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसी ही जानकारी के लिए आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को ज़रूर डिस्ट्रीब्यूट कीजिए ताकि मैं उनको समय-समय पर इस तरह की जानकारियाँ देता रहूँ। धन्यवाद गाइज़।